सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आज सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे mtar Technology लिमिटेड के बारे में। सो एमटार टेक में आज के दिन एक इंपॉर्टेंट अपडेट आते हुए हमें देखने को मिला। सो उस अपडेट के ऊपर जाने से पहले अगर स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि कल के दिन, सो कल के दिन स्टॉक में हमें एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिला। पिछले पाँच दिन की बात करें तो तीन परसेंट की तेजी, पिछले एक मंथ की बात करें तो एक दो परसेंट की तेजी। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी स्टॉक सत्रह सौ के नीचे आता है सोलह सौ पचास या सोलह सौ बीस तक, वैसे तब भी हमें स्टॉक में एक अच्छे खासे बाइंग और उसके चलते स्टॉक में एक अच्छे खासा हमें बाउंस बैक देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप चाहो तो कंपनी के सिक्स मंथ के ग्राफ को भी देख सकते हो। स्टॉक सिक्स मंथ से हमें एक फ्लैट परफॉर्मेंस दिखा रहा है, जो कि जब जब भी स्टॉक है सोलह सौ तक आते हैं तब भी स्टॉक में बाउंस बैक देखने को मिल जाता है। जब भी स्टॉक सत्रह सौ पचास के लेवल को ब्रेक करने की कोशिश करता है तब भी अच्छे खासा सेल हो पाता है, जिनके चलते स्टॉक दोबारा से हमें इसी लेवल पे आके रुक जाता है। और इस सिक्स मंथ की अगर बात करें, सिक्स मंथ से हमें सिर्फ एक ही पैटर्न में सोलह सौ पचास से लेकर सत्रह सौ पचास इसी लेवल पे स्टॉक हमें ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। सो इसी से रिलेटेड हाल ही में आपने देखा होगा कंपनी जो क्वार्टर थ्री के नंबर दिखा है वो भी बहुत ही शानदार दिखा है। तो सारी चीज़ों को देख के बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस इन स्टॉक को इस लेवल से बाइंग की रेटिंग, रेटिंग दिया जा रहा है, जो कि इस लेवल से अगर आप mtar Technology को बाय करके चलोगे तो आने वाले कुछ दिनों में ये स्टॉक आपको लगभग उन्नीस सौ तक टारगेट दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। और ये कोई मेरा टारगेट नहीं है, ये प्रभुदास लीलाधर की टारगेट है कि इस लेवल पे स्टॉक को बाय करना चाहिए और आने वाले कुछ दिनों में ये स्टॉक आपको लगभग नौ सौ तक टारगेट दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। तो क्या mtar Technology में इस टारगेट के चलते कि स्टॉक को फ्रेश बाय करना चाहिए, या फिर अगर आपने फ्रेश बाइंग किया है कि आपको और भी एवरेज करना चाहिए, तो इस टारगेट के चलते नहीं। आप अगर एवरेज करना चाहते हो, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, लेवल अच्छे है, कंपनी भी अच्छी है, बहुत ही सॉलिड कंपनी है, फ्यूचर में बहुत बड़ी कंपनी बनने के दमखम ये जरूर रख सकता है। मतलब इतने पोटेंशियल तो इस कंपनी में जरूर है, लेकिन ये आपका बाइंग का रीज़न ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि नौ सौ, ये उन्नीस सौ के टारगेट दे रहा है, उनतीस सौ के टारगेट दे रहा है, दो हज़ार के टारगेट दे रहा है, ये कभी आपका टारगेट नहीं होना चाहिए। लेकिन हाँ, फिर भी अगर आप mtar Technology में सिर्फ बिजनेस को देख के फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो और हैवी इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो, तो प्लीज़ ये दो नेगेटिव पॉइंट को आप ज़रूर दिमाग में रखना। और साथ साथ जो नेक्स्ट क्वार्टर हमारे अपडेट होगा क्वार्टर फोर रिजल्ट के साथ साथ आप इस पॉइंट को भी ज़रूर कंसिडर करना। अगर आपने इनमें इन्वेस्टमेंट किया या फिर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो या फिर और भी एवरेज करने के बारे में सोच रहे हो, कौन सी दो वो नेगेटिव पॉइंट। पहला है दोस्तों कंपनी के लॉन्ग टाइम डेप्ट। अगर कंपनी के बैलेंस शीट देखोगे लगातार रिजर्व आपको ग्रो होते देखने को ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन साथ साथ कंपनी की जो बोरिंग है उसमें देख पा रहे हो, पहले तो स्टेबल था लगभग, अ, सत्रह करोड़ के आसपास, तो हमें ऐसा लगा था धीरे धीरे कम हो जाएगा, लेकिन उसके बाद सत्रह करोड़ से सीधा छियानवे करोड़, और उसके बाद नेक्स्ट क्वार्टर तो लगभग सितंबर में एक सौ चौंतीस करोड़, यानी कि लगातार कंपनी की जो कर्जे हैं वो लगातार कंपनी अपने कर्जा लेता जा रहा है और लेता जा रहा है, वो भी किसके जरिए, वो है दोस्तों शेयर के जरिए अपनी कंपनी के शेयर को दूसरे के पास प्लेज रख के, गिरवी रख के वो लोन उठा रहे हैं, वो भी लगातार इंक्रीज ही होता जा रहा है। पिछले अगर क्वार्टर की अगर बात करें तो 2.65 के आसपास था, जो कि डेटा इंक्रीज होके लगभग 6.89 के आस, मतलब नियर बाय सात परसेंट के आसपास ये डेटा हमें जाते हुए देखने को मिला। तो किसी भी कंपनी का अगर शेयर्स दूसरे के पास प्लेज रहता है वो बिल्कुल भी अच्छे साइन नहीं होता है, क्योंकि कभी भी अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आता है, बहुत बड़े नेगेटिव न्यूज़, तो जिनके पास ये शेयर प्लेज है वो चाहे तो उस शेयर को बेच भी सकता है, और अगर बेच देगा तो आप खुद सोच सकते हो इतने परसेंटेज कितने बड़े लिक्विडिटी बाजार में आ जाएगा और कितने ज़्यादा हमें स्टॉक में लोअर सर्किट भी लगते हुए आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों मैं आपको कोई पैनिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ अगर आप हैवी इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो तो एटलीस्ट ये दो नेगेटिव पॉइंट आपको ज़रूर पता होना चाहिए। पहला, कंपनी लगातार कर्जे ले रहा है और जो कर्जे ले रहा है दूसरे से वो भी किसके जरिए, अपने शेयर को दूसरे के पास गिरवी रख के। लेकिन ये तो नेगेटिव पॉइंट तो ज़रूर है, इसको ऊपर भी आप नेक्स्ट क्वार्टर को भी फोकस में ज़रूर रखना, जो कि मार्च के बाद अपडेट हो ही जाएगा। जैसे अपडेट होगा मैं आपको अपडेट ज़रूर कर देंगे। लेकिन हाँ, अगर कंपनी के परफॉर्मेंस की बात करें, कंपनी बहुत ही सॉलिड है। 1917 की हमें बिजनेस देखने को मिल जाता है और कंपनी के चार ऐसे मेन सेगमेंट है जिनमें बहुत ही सॉलिड अभी तक के परफॉर्मेंस दे रहे हैं, साथ साथ लॉन्ग टाइम के लिए सारे के सारे सेगमेंट है। जो कि कंपनी के सिविल न्यूक्लियर की बात करें तो बहुत ही शानदार इनकम आते हुए देखने को मिल जाता है और ये सारे के सारे फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट है। देन अगर डिफेंस और एयरस्पेस की बात करें, ये भी बहुत ही धाकड़ सेगमेंट है। देन अगर बात करें स्पेस की, द लास्ट सेगमेंट है दोस्तों क्लीन एनर्जी, जो कि 63% इनकम हमें इसी सेगमेंट से आते हुए देखने को मिला। और ये जो सेगमेंट है सिर्फ यही सेगमेंट नहीं, सारे के सारे फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट है। ये तो सिर्फ अभी जो है इस फ्लैट है, आने वाले टाइम ये जो सेगमेंट है बहुत इस टॉप पे आपको देखने को जरूर मिल जाएगा और ऐसे कंपनी आपको धमाकेदार बिजनेस करते हुए देखने को आपको जरूर मिल जाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं, इस बिजनेस से जो कंपनी कमाती हुई अभी तक भी अगर कंपनी के आप परफॉर्मेंस को देखोगे, जो कि पहले तो कंपनी छोटी थी, मतलब बहुत ही छोटी प्रॉफिट कमाती थी, उसके बाद 2018 से हमें कंसिस्टेंसी कंपनी के सेल्स में, प्रॉफिट में, यानी कि ओवरऑल नंबर में हमें कंसिस्टेंसी देखने को मिला। साथ साथ कंपनी के क्वार्टरली बेसिस नंबर की भी बात करें, दो तीन क्वार्टर से कंपनी वाकई कंसिस्टेंसी अच्छे नंबर दिखा रहे हैं लगातार, चाहे सेल्स की बात करें चाहे कंपनी के फाइनल नंबर की बात करें। तो नो डाउट जिस हिसाब से कंपनी के बिजनेस ग्रो हो रहा है, कंपनी के सेल्स ग्रो हो रहा है, कंपनी के नेट प्रॉफिट ग्रो हो रहा है, उस हिसाब से अगर देखा जाए अभी तक स्टॉक में हमें उस लेवल की तेजी देखने को नहीं मिला। एक साल के बाद स्टॉक में थोड़ा गिरावट हुआ एक साल में, उसके बाद तेजी, उसके बाद एक फ्लैट, बार बार इस तेजी दिखाने की कोशिश तो ज़रूर करते हैं, 1750 के लेवल को ब्रेक करने की तो वो ज़रूर कोशिश करता है, लेकिन अभी तक ब्रेक नहीं कर पा रहे क्योंकि पूरे बाजार में एक अच्छे खासा हमें प्रेशर देखने को मिला है। नो डाउट ये लॉन्ग टाइम के स्टॉक है, हमें 10%, 20%, 30%, 50% मतलब रिटर्न में हमें क्या होगा, हमें चाहिए 200%, 300%, जो कि हमारे लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड करे। नो डाउट उसके हिसाब से ये स्टॉक बहुत ही लॉन्ग टाइम में धमाकेदार कर सकता है। सिर्फ 2 साल हुए कंपनी को और बीच में स्टॉक आपको पता है बहुत ही शॉर्ट पीरियड में 200% रैली दिखाया था। तो आप ऐसा सोच रहे हो कि हमने तो पच्चीस रुपये बाय किए, कब तक हमारा लेवल आएगा, तो आने के लिए स्टॉक सिर्फ और सिर्फ एक मंथ ऐसा भागेगा डेली बेसिस पे। आपको पता है जब स्टॉक भागता है 17% 18% एक एक दिन में रैली दिखाता है। तो जब स्टॉक भागेगा आप सोच भी नहीं पाओगे कि कब आपके सिर्फ 10-12 दिन में आपके ये लेवल आ गया। तो आपके पास है डेफिनेटली होल्ड करना और भी एवरेज और फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो तो प्लीज़ इन दो नेगेटिव पॉइंट को आप जरूर फोकस में रखना। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो Kpit Technology, बहुत ही धमाकेदार, बहुत ही कमाल की कंपनी है। और साथ साथ कल के दिन आपने देखा होगा कंपनी की तरफ से एक बहुत बड़े पॉजिटिव कमेंट्री हमें आते हुए देखने को मिला था कि आने वाले टाइम में कंपनी की जो ग्रोथ है वो लगभग 20% से हमें देखने को मिल सकता है साथ साथ। और यही ग्रोथ दो हज़ार चौबीस पच्चीस में और भी ज़्यादा हो सकता है, डिपेंड करता है मतलब बाज़ार जिस हिसाब से अनसर्टन है उस हिसाब से अगर देखा जाए आने वाले टाइम में आपको ये थर्टी परसेंट तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो नो डाउट अगर कंपनी के सेल्स इतने शानदार तरीके से ग्रो होगा तो ऑब्वियसली कंपनी के जो स्टॉक प्राइस है अभी तक की अगर आप परफॉर्मेंस को देखो तो जब से लिस्टिंग हुआ बहुत ही धमाकेदार रैली दिखा, स्टॉक एकदम टॉप पे और वो डिजर्व भी करता है। जैसे मैंने आपको क्या बताया रूल कि कंपनी नंबर अगर यहाँ पे दिखाएगा ना तो नो डाउट स्टॉक प्राइस यहाँ पे है तो वो यहाँ पे वो ज़्यादा दिन तक रहेगा नहीं, बाजार में गिरावट भी हो, जैसे ही बाजार थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए वो स्टॉक इतने रॉकेट तरह से भागेगा को अपने रिजल्ट को फॉलो करती है उसी लेवल पे पहुंच जाएगा। तो अगर अगर आपके पास है Kpit टेक्नोलॉजी बिंदास होल्ड करें, एवरेज और फेस बाइंग ना करें, जितना है उतने रैली इंजॉय करें, चाहो तो अपना प्रॉफिट भी थोड़ा बहुत बुक कर सकते हो, लेकिन एवरेज और फेस बाइंग तो बिल्कुल भी इस लेवल पे मत करना क्योंकि स्टॉक एकदम टॉप है और स्टॉक एक मिड कैप साइज की कंपनी है। और ये भी एक दिन में कोई रिटर्न नहीं दिया, ये भी स्टॉक डेढ़ डेढ़ दो दो साल थर्टीन परसेंट की गिरावट में था। आप देख पा रहे हैं कोविड में तो साठ परसेंट गिरावट होता है। तो कभी भी आप सोच रहे हो कि रिटर्न बनना बहुत ही ईजी है, ऐसा बिल्कुल नहीं। तो mtar Technology भी ऐसा स्टॉक है जिस टाइम स्टॉक भागेगा, जो रैली रहता है वो कुछ ही दिनों का रहता है। तो प्लीज़ अगर आपके mtar Technology और आपको लॉस नहीं मिल रहा है तो प्लीज़ सॉरी लॉस देखने को मिले तो प्लीज़ लॉस में ना बेचे, जब वो भी स्टॉक भागेगा इतने रफ्तार से भागेगा जो कि तीन सौ चार सौ परसेंट आपको भी ज़रूर मिल जाएगा। The next stock है हमारा so C M S info system limited. कल के दिन इस स्टॉक पे भी थोड़ा बहुत तेजी देखने को मिला था। इन स्टॉक को मैं कोई बाइंग रेटिंग तो कभी किसी स्टॉक में देता नहीं हूँ, लेकिन हाँ इन स्टॉक को स्टडी पर्पस के लिए फोकस में आप जरूर रखना। जैसे अभी अभी लिस्टिंग हुआ, लेकिन अच्छी पॉइंट मुझे ये लगता है लेटेंट व्यू, पारस डिफेंस और भी बहुत सारे स्टॉक है जो कि लिस्टिंग हुआ उसके बाद नीचे डाउन और अभी तक कम बैक नहीं किया, लेकिन इन स्टॉक में लिस्टिंग होने के बाद गिरावट इसमें भी थर्टी परसेंट हुआ था, उसके बाद स्टॉक ने न्यू टॉप बनाया और अभी उसी लेवल पर सस्टेन कर रहा है और कंपनी डिजर्व भी करते हैं और इस बार भी क्वार्टर थ्री के नंबर दिखाए अच्छे दिखाए। तो इसको फोकस में रखना। टेक्नोलॉजी कंपनी में ये भी एक बहुत धमाकेदार कर सकते हैं, बहुत ही छोटी कंपनी है, ब्लाइंड जाकर निवेश नहीं करना है, क्वार्टर फोर के नंबर देखना, उसके बाद चाहो तो अपना डिसीजन ले सकते हो। The next stock है हमारा भारत एग्रीफीड की। कल के दिन की बात करें तो लगभग दो परसेंट का आपस हमें तेजी देखने को मिला। पिछले पाँच साल की बात करें तो सात सौ तीस परसेंट रिटर्न। और हाल ही में कंपनी के बोर्ड मीटिंग ने अपने कंपनी के मैनेजमेंट ने एक के बदले दस शेयर के स्प्लिट के अनाउंसमेंट किए, जिनकी चलते स्टॉक में हमें और भी रैली देखने को मिला। तो प्लीज़ इस रैली को देखकर और स्प्लिट के देखकर ऐसे स्टॉक में मत जाना, किसी भी स्टॉक में मत जाना, अच्छे स्टॉक के साथ रहोगे तो ऐसे कॉर्पोरेट एक्शन आपको जरूर देखने को मिल जाएगा। सो वीडियो को डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।